हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज मैं बनाने जा रही हूँ mathri, वो भी गेहूं के आटे की। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और बहुत ही कम सामान में बहुत ही अच्छे से बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी लगती है खाने में। और आप इसे बना करके जब ये ठंडा हो जाए तब आप किसी एयरटाइट डिब्बे में भर के रख दीजिए और आप इसे पंद्रह से बीस दिन तक इस्तेमाल कर सकते हो। और आपने सुना ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है, तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। और अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो गेहूं के आटे की mathri बना रहे हैं तो हमको चाहिए एक कप गेहूं का आटा। इसके साथ ही मैंने लिया है दो बड़े चम्मच सूजी और इसके साथ ही मैंने ले लिया है एक बड़े चम्मच बेसन और थोड़ा सा हम काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अगर आप चाहें तो काली मिर्च को कूट कर भी इस्तेमाल कर सकते हो। थोड़ी सी कसूरी मेथी और एक, एक छोटा चम्मच के करीब अजवाइन ले लिया है। नमक ले लेंगे स्वाद के अनुसार और यहाँ पे चार बड़े चम्मच के करीब में तेल है। तो हम इन सभी सामग्री को मिला लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा बर्तन लिया हुआ है, इसमें हम डाल देंगे गेहूं का आटा। इसके बाद में हम डाल देंगे सूजी। सूजी से एक बहुत ही अच्छा क्रिस्प आएगा, इसलिए मैंने सूजी डाल दी है और बेसन डाल देंगे। इसके बाद में हम ये काली मिर्च का पाउडर डाल देते हैं। नमक डाल दीजिए स्वाद के अनुसार, जैसा भी आपको पसंद हो। इसके साथ ही हम डाल देंगे कसूरी मेथी और अजवाइन। इस इन दोनों को हम क्रश करके डालेंगे, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है इससे। तो इसे अच्छे से क्रश करके और डाल दीजिए। और इसके बाद में हम यहाँ पे ऑयल डाल देंगे। तो यहाँ पे लगभग चार बड़े चम्मच के करीब में मैंने तेल डाला है और इन सभी को एकदम अच्छे से मिक्स कर दीजिए जब तक कि ये बाइंड ना होने लगे। तो दो मिनट से तीन मिनट लगेगा इसको ऐसा करने में। तो आप इसे मसलते हुए अच्छे से मिला लीजिए। और आप यहाँ पे देख सकते हो एकदम अच्छे से ये मसल लिया है मैंने, एकदम बहुत ही अच्छा सा ये बाइंड होने लगा है। ये देखिए, आप बाइंड करो तो टूट नहीं रहा है, बहुत मतलब ये एकदम परफेक्ट है। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए एकदम सख्त आटा लगा करके और तैयार कर लेंगे। पानी आप थोड़ा-थोड़ा ही डालना ताकि हमारा आटा जो है वो गीला ना होने पाए, हमें थोड़ा सख्त आटा ही चाहिए। और यहाँ पे हमने आटा को गूँथ लिया है, आप देख सकते हो एकदम बढ़िया सख्त आटा गूँथ करके मैंने रेडी किया हुआ है। और ये देखिए, तो बस अब इसे हम ढक देंगे और लगभग बीस से पच्चीस मिनट बाद हम इसकी mathri बनाएंगे। तो ये बीस मिनट हो चुके हैं और आटा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। तो एक बार हम फिर से इसे मसल लेंगे।
एक मिनट तक इसे अच्छे से गूँथ लीजिए और बस इसे अपन mathri banana शुरू करेंगे। तो आप इसे छोटी छोटी लोइयाँ बना करके mathri बनाइए। तो आप थोड़ी सी छोटी या बड़ी बना सकते हो, पर बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं बनाना, थोड़ा छोटी छोटी बनाओ तो ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ऐसे मैंने एक गोली बनाई और इसे ऐसे प्रेस कर देंगे। बहुत ज़्यादा इसको मसलने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा थोड़ा जब क्रैक्स रहते हैं तो ज़्यादा अच्छी लगती है देखने में। तो इसी सेम प्रोसेस से हम सभी mathri को बना लेंगे। ये देखिए, वो बहुत ज़्यादा पतली नहीं करना है इनको, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। आप देख सकते हैं कैसी बनी है। और यहाँ पे मैंने कुछ मठरियाँ बना ली है और अब हम इनको फ्राई करने के प्रोसेस में चलते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल रख दिया है। तेल हमारा हल्का सा गर्म हो गया है। हमें हल्का गर्म तेल ही चाहिए, ज़्यादा तेल गर्म होगा तो ये mathri हमारी फूल जाएगी और क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो तेल में जितना भी mathri आसानी से आ जाए हम उतनी डाल देंगे और इसे हम एकदम लो फ्लेम पर ही पकाएंगे और इसे बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा चलाते रहेंगे और एकदम क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। और आप ध्यान रखें कि मीडियम टू लो फ्लेम ही रहेगा। हमारी mathri एकदम बढ़िया सुनहरा रंग आ गया है हमारी mathri में, आप देख सकते हो। और इसे मैंने एकदम लो फ्लेम पर ही पकाना है। आप देख सकते हो मैंने इसे एकदम लो फ्लेम पर ही पकाया है, एकदम भी आंच को मैंने तेज़ नहीं किया था। और बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है और इसमें क्रैक्स आ गए हैं। हमारी बहुत ही अच्छी सी mathri बन करके रेडी है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस से हम सभी mathri को बना करके तैयार करेंगे। तीन से चार मिनट लग जाते हैं एक बार की mathri को तलने में। तो यहाँ पे हमारी सारी mathri बन करके तैयार है। बहुत ही अच्छा सा कलर आया है इसमें, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं। ये देखिए हमारी सारी मठरियाँ बन करके तैयार हैं। तो सुना आपने, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हमारी mathri बनी है। तो आप भी इस mathri को ज़रूर ट्राई करना और बनाना और अपना अनुभव हमें कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.